आज गाजीपूर में किसानों के धर्णे परदर्शन का दूसरा दिन है, सबको शांती पूर्वक चल रहा है, किसान की जो किसान यूनियन के तहर जितने भी किसान यहां पर आए हैं, सभी शांती से यहां धर्णा परदर्शन दे रहे हैं, इस समय का यहां का जो मौहौल है, वो हम आपको दिखा बता देते हैं, आप देख सकते हैं कि यह जो रास्ता है, यह यूपी से दिली की तरफ जाता है, जो बेरिकेडिंग है, वो दिली पुलिस की तरफ से गी गई है, जो दिली की साइट पे आपको और सेरिक बलके जवान दिखाई देंगे, दिली पुलिस में जाना चाहेंगे तो उनको पुलिस के घेरे में वहां तक ले जाये जाएगा लेकिन उसके अलावा उनको दिल्ली में जाने की अनुमती नहीं है इसलिए आप देख सकते हैं कि यह बैरिकेडिंग की गई है हलाकि किसानों ने बुराडी वाले मैदान में जाने से इंकार कर दिया है यह जो आपको यहाँ पर ट्रॉलिया दिखाई दे रही है यह ट्रॉलिया बैरिकेड तक आती हैं किसान कोशिश करते हैं कि वो इस बैरिकेड को हटाने की कोशिश करें उधर से अर्सेनिक बल और पु वो यहां पर शांती पूर्वक तरीके से बैठे हुए हैं। उनका कहना है कि उनकी मांग एक है कि किर्शी कानून वापिस ले जाएं। और जहां तक ग्रह मंतरी अमिश शाजी द्वारा बात किये जाने की बात है। उसके उपर उनका यह कहना है कि जो यह अपनी मांग पर एक कायम है, इनका कहना है कि जब तक कानून वापिस नहीं होगा तब तक यह वापिस नहीं जाएंगे। आप देख सकते हैं कि इस समय जो किसान है वो उनके लिए लंगर चल रहा है, खाने पीने की व्यवस्ता है। आपस महीं लोगों ने मैनेज किया है। और यह एक तरफ यह खाना चल रहा है, दूसरी तरह आप देखेंगे। तो यह आग वेगरा सेखने के भी इंतजाम है। वहीं पर कुछ लोग जो हैं, वो हुकका भी ले रहे हैं। हम लोगों से बात करते हैं कि अभी रात का समय है। अब वह कैसे यहां पर क्या इंतजाम है, कैसे रुखेंगे। क्या नाम है आपका कहां से मैं युवा जिला परवक्ता भारते किसान यूनियन टिकेद बुलेंशेर बहुत बड़ी ताजात में बुलेंशेर जिले से आए हैं और भारत का किसान अब जाक चुका है गाउं गाउं से टेक्टर अभी रातों में आएंगे और जैसे ही मानने च अगर मानने राकेश टिकेट जी दुवारा अगर हमें आदेस होगा तो वेरिगेटिंग तोड़के दिल्ली में जाएंगे ताव रात में कैसे हैं रात में जैसा भी अपना टैम काटेंगे रात में रुखने का हम ट्रोलियम में लेकर के इंतिजाम चले हैं खाना दाना सब और गुज देख चले हैं हें रुकाइंगे जब तक हाइकमान का अदेस ना दियूश नहीं настоящ जैसा खंटे में जा करें कि आप हम बात करने को तयार हैं बात करने केलिए बुराडि हाए निरंकारी वाले मैंदान में तो बात करने को किसान को कानून है वह वापिस लिया जाएगा वो यहां से बात करने नहीं जाएंगे हम आपको गाजीपूर बोर्डर के बारे में बता दें कि यहाँ पर जिस तरीके से किसान बैठे हैं इससे यहाँ का कोई रास्ता जाम नहीं हुआ है लोगों को वेकलपिक मार्ग दिये गए हैं आवाजाही में कोई परिशानी नहीं है हाला कि दो दिन में यहाँ पर किसानों की संख्या लगातार बढ़ रही है आज शाम को भी एक जथा है पश्चमी उत्तर परदेश से लगातार किसान यहाँ पर बड़ी संख्या में आ रहे हैं और अब जब आप देख रहे हैं कि यहाँ पर इनके खाने पीने के इंतियाम के बाद रात को यहीं पर बहुत सारे लोग हैं जो यहीं पर सोएंगे हम आपको दिखाते हैं कि कैसे सोने के इंतियाम किये जा रहे हैं बहुत सारे लोगों ने अपने ट्रैक्टर ट्रॉली के अंदर सोने के इंतियाम किये हैं बहुत से बुजुर्ग यहां बैठे हुए हैं जो आप देखेंगे कि हुक का और किस तरीके से एक बुजुर्ग सोई में हम आपको दिखाते हैं की उन्होंने फुटपाथ को ही अपना तकिया बना लिया है और अगर ये जगे होंगे तो हम इनसे बात भी करते हैं कि तावी जी आप रात को क्या हैं सोने वाले हैं इस पात पो यापने तकिया बना लिया है ले आजेगी एसे नीं हाँ नारो यह तो सोना पड़ेगा मज़बूरी है आपको ऐसी सो जाएंगे जाए इतना इतना मेरी भागनि मनन इतने के मिलने चाहर हो तो में तरा बी समय हो जाएगा कि तना समय हो जाएगा वा हमतर्ट केजनरा अर्टो करियें ना कि तर्वा वे के इलतारें इनकी रपोर्ट करें फिर पिसा देनी रे मारा पूर्कूerg जो निय आ कानून है जो नींतम समर्थन मुल्लेवाले जो वी वाद है ए उस वा आ खैसा पक्ष में नहीं मेरे पकस्म ने ग्याहूं भीटन लग रहे गरू कोई लेवानी उन्निस का बाकार जिया हम पंदराशे जेन को पिचार है महारे ग्याहूं भीट्च अब गरूमा पिडिये आज पंदराशों में भी खरीद्दार ने उनका अल ग्याहूं अभी से आने लिए इबते पहले हैं अर अग्यात पता है निकिया होगा आलू था पहले किशान का आलू तो बहुत बंदा गरीद गया है वहीं पचास रपे किलो उसे खरीदना पढ़े रहे आपने सुना कि जो किसान है शांतिपूरवक तरीके से यहां पर धर्णे परदर्शन के लिए बैठे हैं किस तरीके से फुटपात पर ही सोने को तैयार है इरादे बहुत साफ हैं कि चाहे कितना वक्त लग जाए वो यहां से नहीं हटेंगे चाहे कितनी मुश्किले आए चाहे यहां खाना पी कितनी है